नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है G B C Breaking में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं दो मूवियों के बारे में। सबसे पहली मूवी है Shilpa शेट्टी की फिल्म Nikamma MOVIE के BOX OFFICE COLLECTION के बारे में, और वहीं दोस्तों दूसरी मूवी की बात करें तो दूसरी मूवी है ARDH MOVIE, जिस फिल्म में आप लोगों को राजपाल यादव नजर आए हैं और वहीं रुबीना दिलैक। इन दोनों मूवियों के फिल्मों के BOX OFFICE COLLECTION के बारे में बात करेंगे और वहीं दोस्तों आप लोगों को बताएंगे कि ये दोनों मूवियां अपने आज के दिन कितने करोड़ रुपए की ओपनिंग ले रही हैं BOX OFFICE पर। तो दोस्तों अगर आप लोग हमारे और आपके चैनल G B C Breaking पे नए हैं तो G B C Breaking को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे इसी लेटेस्ट अपडेट आप लोगों को मिलती रहे सबसे पहले। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं Shilpa शेट्टी की फिल्म Nikamma MOVIE की। तो आप लोगों को बताया चले कि Nikamma MOVIE जो कि एक हिंदी भाषा की एक्शन कॉमेडी फिल्म है। इस फिल्म में आप लोगों को जोरदार और धमाकेदार तरीके से Shilpa शेट्टी नजर आ रही हैं। और वहीं दोस्तों आप लोगों को बताया चले कि Nikamma MOVIE के बजट के बारे में, तो Nikamma MOVIE एक छोटी बजट की फिल्म है। इस फिल्म का बजट ज़्यादा हाई नहीं है, लेकिन दोस्तों आप लोगों को बताया चले कि यह फिल्म का बजट पंद्रह करोड़ रुपए है। इस फिल्म में आप लोगों को अभिमन्यु दसानी और वहीं दोस्तों आशिका निहोन नजर आई हैं और Shilpa शेट्टी भी आप लोगों को देखने को मिली हैं। आप लोगों को बताया चले कि Nikamma MOVIE को जो कि निर्देश किया है शब्बीर खान ने, और इस फिल्म के जोरदार और धमाकेदार तरीके से रिव्यू भी मिल रहे हैं और ऑडियंस इसे देखना पसंद कर रही है, क्योंकि जो कि नए नए चेहरे देखना ऑडियंस को ज़्यादा ही अच्छा लगता है। इसी कारण Nikamma MOVIE अपने पहले दिन अच्छी खासी कमाई भी कर रही है। बात कर लेते हैं Nikamma MOVIE के BOX OFFICE COLLECTION के बारे में। तो आप लोगों को बताइए चले कि Shilpa शेट्टी की फिल्म Nikamma MOVIE जो कि तेरह सौ स्क्रीनों पर रिलीज हुई है, इसी कारण यह फिल्म अच्छा खासा कलेक्शन कर रही है और यह फिल्म अपने पहले दिन कम से कम पंचानवे लाख का कारोबार कर रही है BOX OFFICE पर। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने Shilpa शेट्टी की फिल्म Nikamma MOVIE देखी है तो आप लोगों को Shilpa शेट्टी की फिल्म Nikamma MOVIE कैसी लगी, आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। और साथ ही साथ हमारा और आपके चैनल G B C Breaking पे अगर आप लोग नए हैं तो G B C Breaking को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी इसी लेटेस्ट अपडेट आप लोगों को मिलती रहे सबसे पहले। वहीं दोस्तों दूसरी मूवी की बात करें तो दूसरी मूवी है जो कि राजपाल यादव की फिल्म ARDH MOVIE. जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को बताइए चले कि ARDH MOVIE एक छोटे बजट की फिल्म है, लेकिन इस फिल्म को ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया गया और ARDH MOVIE जोरदार और धमाकेदार तरीके से कलेक्शन भी कर रही है ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे। व्यू के मामले में भी यह फिल्म आगे है और साथ ही साथ आप लोगों को बताइए चले कि राजपाल यादव ने जिस तरीके से इस पे एक्टिंग करी है, एक आम इंसान के कैरेक्टर निभाया और आम इंसान की जिंदगी में जो स्ट्रगल होते हैं पूरा हूबहू दिखा दिया है। यानी कि जिस तरीके से वो मुंबई गए थे अपना ही स्ट्रगल दिखाया है इस मूवी में। इसी कारण ऑडियंस इस मूवी से कनेक्ट कर रही है और साथ ही साथ दो कि ARDH MOVIE को अच्छे खासे रिव्यू भी मिले हैं और पब्लिक और क्रिटिक्स ने भी इस मूवी को बहुत ही जोरदार तरीके से रेटिंग भी दी है।
बात कर लेते हैं ardh MOVIE के बारे में। तो आप लोगों को पता ही चले कि ardh MOVIE में राजपाल यादव ने इमोशनल सीन भी करी है और वहीं दोस्तों रुबीना दिलैक ने जिस तरीके से राजपाल यादव की पत्नी का किरदार निभाया है और जिस तरीके से उन्होंने एक्टिंग करी है बहुत ही लाजवाब है। हालांकि राजपाल यादव की इसमें पत्नी का किरदार उन्होंने बहुत ही जोरदार और बहुत ही शानदार निभाया है और इनकी रुबीना दिलैक की फैन फॉलोइंग भी है। आप लोगों को बताया चले कि ये टीवी की बहुत ही बड़ी सुपरस्टार है, इसी कारण यह फिल्म का बस और भी बना हुआ है। दोस्तों राजपाल यादव जो कि हिंदी सिनेमा के जाने माने कॉमेडियन है, इसी कारण राजपाल यादव को सब देखना पसंद करते हैं और उनकी कॉमेडी में जान रहता है, इसी कारण इनकी मूवियों से लोग कनेक्ट भी करते हैं। बात कर लेते हैं आज के दिन के और टी व्यू के बारे में। तो आप लोगों को पता ही चले कि ardh MOVIE जोरदार और धमाकेदार तरीके से आज जो कि पच्चीस मिलियन व्यू हासिल कर रही है ओटीटी प्लेटफॉर्म पे। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने ardh MOVIE और वहीं दोस्तों NIKAMMA MOVIE देखी है तो आप लोगों को ये दोनों मूवियों में से सबसे बेस्ट मूवी कौन सी लगी, आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।